हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल Vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ में डीएलएड कोर्स करने वाले सभी कैंडिडेट जिन्होंने डीएलएड का ऑनलाइन काउंसलिंग कराया है, उन सभी कैंडिडेट का पहला मेरिट सूची यानी पहला merit list जारी हो गया है। सो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि merit list में आप अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं, इसके साथ ही आपको कौन सा कॉलेज मिला हुआ है और सभी कॉलेज का कटअप कितना गया हुआ है, आप आसानी से चेक कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों DElEd यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का पहला मेरिट सूची और कट ऑफ लिस्ट देखने के लिए सबसे पहले आप मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन करेंगे। सर्च अड्डे पर आकर आपको SCERT लिख के सर्च करना होगा। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पर सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने यहाँ पर SCERT Raipur का वेबसाइट आ जाएगा। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने वेबसाइट है वह ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो साइड कॉर्नर पे बीएड और DElEd ऑनलाइन काउंसलिंग का सेक्शन बना हुआ है। हमें डीएलएड का यहाँ पर जो है merit list देखना है तो deled ऑनलाइन counselling 2023 पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आवंटन हेतु वेबसाइट का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो है बीएड और डीएलएड में ऑनलाइन काउंसलिंग कराने का जो लॉगिन का पेज है वह आ जाता है। थर्ड नंबर पर देख सकते हैं डीएलएड लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पर जो है क्लिक टू लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे फ्रेंड्स दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डीएलएड में ऑनलाइन काउंसलिंग कराने का पूरा जो डिटेल है वह आ जाता है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं डीएलएड में ऑनलाइन काउंसलिंग कराने का यहाँ पर पूरा शेड्यूल जारी किया गया है। इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग देखेंगे तो 17 से 30 अगस्त के बीच आपने ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा होगा। इसके बाद 31 अगस्त को यानी आज आपका पहला मेरिट सूची जारी कर दिया गया है, जिसमें आप अगर दावा पत्ती करना चाहते हैं तो 1 सितंबर के बीच आप दावा पत्ती कर सकते हैं। दावा पत्ती हो जाने के बाद जो फाइनल पहला merit list है 5 सितंबर को जारी कर दिया जाएगा। 5 सितंबर को जिन जिन कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा उन्हें 5 सितंबर से लेकर 11 सितंबर के बीच जो भी कॉलेज उसको मिला हुआ है उस कॉलेज में जाकर आपको एडमिशन ले लेना है। इसके बाद जो रिक्त सीट रह जाएगी उसकी जानकारी यहाँ पर 12 सितंबर को दे दी जाएगी। सो दोस्तों चलिए अब जान लेते हैं कि हमें अपना merit list में नाम कैसे चेक करना है। तो इसके लिए इस पेज में आपको थोड़ा सा ऊपर आना होगा। जैसे आप ऊपर आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको 3 लाइन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सबसे लास्ट में अलॉटमेंट लिस्ट यानी merit list लिखा हुआ आ रहा है। सो आपको अपना जो है merit list में नाम चेक करने के लिए यहाँ पर क्लिक कर लेना होगा। दोस्तों डीएलएड में ऑनलाइन काउंसलिंग की शेड्यूल्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरी शेड्यूल जारी की गई है। इस शेड्यूल्स के अकॉर्डिंग 17 से लेकर 30 सितंबर के बीच आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा होगा। इसके बाद यहाँ पर जो है 31 सितंबर आप वहाँ पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने मेरिट लिस्ट चेक करने का ऑप्शंस आ गया है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू तो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू भी अपना मेरिट लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आपको पता चलेगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। इसके बाद अगर जो है कॉलेज वाइज आप मेरिट लिस्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पर सर्च बाय इंस्टीट्यूट पर क्लिक करके आप सभी कॉलेज का जो है मेरिट लिस्ट चेक कर सकते हैं कि किस कॉलेज में कितना कटअप गया हुआ है, कितना रैंक वालों का सिलेक्शन हुआ।
के थ्रू आपको मेरिट लिस्ट देखना है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद सिलेक्ट एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। नीचे आएंगे तो यहाँ से आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर डाल देना होगा। फेस पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो फर्स्ट फेस है तो यहाँ पर वन पर क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे फ्रेंड्स आप सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ होगा यहाँ पर पूरा उसका डिटेल आ जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका पूरा डिटेल आ जाएगा। साथ ही नीचे आएंगे तो आपको जो कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पर आ जाता है। यहाँ पर पूरी डिटेल आप देख सकते हैं, जिससे दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन से कॉलेज मिला हुआ है। और आप चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं कि हमें अपना जो है कॉलेज वाइज मेरिट लिस्ट कैसे देखना है, यानी कि किस कॉलेज का कटअप कितना गया है उसे भी आप आसानी से चेक कर पाएंगे। इस पेज में नीचे आएंगे तो देख सकते हैं सेकेंड नंबर पर सर्च बाय इंस्टीट्यूट पर आपको क्लिक करना होगा। सिलेक्ट एंड कंटिन्यू के बटन पर आप क्लिक करेंगे, हमारे सामने इस प्रकार से नीचे ऑप्शंस आ जाते हैं। सबसे पहले कोर्स लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर डिलीट है तो यहाँ पर डिलीट पर आपको सिलेक्ट कर देना है। और इसके बाद इंस्टीट्यूट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं जितने भी यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ में इंस्टीट्यूट है सभी का यहाँ पर नाम आ जाता है। दोस्तों आपको जिस इंस्टीट्यूट का कटऑफ लिस्ट चेक करना है उस इंस्टीट्यूट को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। ऐसे ही दोस्तों आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, नीचे फेस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर फर्स्ट फेस है तो यहाँ पर फर्स्ट आपको क्लिक करना है और यहाँ पर सर्च के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों आप सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो उस कॉलेज में कितने सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है यहाँ पर पूरा उसका डिटेल आ जाता है, जिससे दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि आपको जो है कितना रैंक वालों का यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है और कितना रैंक वालों का यहाँ पर सिलेक्शन नहीं हुआ है। सो दोस्तों इस प्रकार से आप बड़ी आसान तरीके से छत्तीसगढ़ में deled ka merit list चेक कर सकते हैं और आप जान सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। अगर दोस्तों यहाँ पर जो है सर्च करते हैं नॉट रिकॉर्ड फाउंड आता है तो इसका मतलब आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया है, आपको अगले काउंसलिंग यानी अगले मेरिट लिस्ट का वेट करना होगा।